नमस्कार सभी दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education चैनल पर और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। तो प्रमुख हमारे चल रहे थे दोस्तों शिक्षण अभिरुचि, तो शिक्षण अभिरुचि चल रही थी रोजाना। हम दोस्तों दोपहर को दो बजे दस दस क्वेश्चन देखते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, तो इनको अच्छे से आप याद करिएगा दोस्तों। हम स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों बिना आपका टाइम गंवाए। देखिएगा पहला क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है, क्वेश्चन को पढ़िएगा ध्यानपूर्वक। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि शैक्षिक संस्थान में, क्वेश्चन को पढ़ो, शैक्षिक संस्थान में छात्र संघ का चुनाव प्रजातंत्र की नींव मजबूत करता है, छात्र कोष के धन को दुरुपयोग करता है, शैक्षिक कार्य के संस्थान को सुचारू रूप से चलाता है, उद्दंडता को प्रोत्साहन देता है। देखो शैक्षिक संस्थान, बड़े बड़े संस्थान जैसे विद्यालय हो गए, महाविद्यालय हो गए, कॉलेज जिसे हम कहते हैं कॉलेज, ठीक है, महाविद्यालय, ठीक है, विश्वविद्यालय। तो शैक्षिक संस्थान वहाँ पर देखो आपको पता होगा दोस्तों, यानी युवा पढ़ते हैं, ठीक है, और जिनकी उम्र 18 से भी ज़्यादा है। तो शैक्षिक संस्थान में छात्र संघ का चुनाव चुनाव करते हैं, बिल्कुल आपको पता है कि भाई अब जो 18 वर्ष के हैं वो सभी वोट दे सकते हैं। तो छात्र संघ का चुनाव प्रजातंत्र की नींव को क्या करता है, मजबूत करता है। किसकी नींव को मजबूत करता है? प्रजातंत्र की नींव को क्या करता है, मजबूत करता है। छात्र कोष के धन का दुरुपयोग करता है, शैक्षिक कार्य के संस्थान को सुचारू रूप से चलाता है, उद्दंडता को प्रोत्साहन देता है। नहीं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल जिन्होंने ए दिया उनका राइट है। प्रजातंत्र की नींव को क्या करता है, मजबूत करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा, जिन्होंने ए दिया उनका राइट है। चलो देखते हैं भाई कितने आपके राइट होते हैं, आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। एक विद्यार्थी जो पढ़ने में कमजोर है, एक अध्यापक होने के नाते आप उसे ट्यूशन की सलाह देंगे, उसे स्वयं दोहराने को कहेंगे, उपचारात्मक शिक्षण देंगे, उपयुक्त सभी। बताओ एक विद्यार्थी है दोस्तों, आप क्या हो, आप एक टीचर हो, आप कौन हो, आप एक टीचर हो, और आपका स्टूडेंट यानी एक विद्यार्थी, एक विद्यार्थी जो पढ़ने में कमजोर है, एक स्टूडेंट कमजोर है, तो एक अध्यापक होने के नाते आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे बताओ। ट्यूशन की सलाह देंगे, बिल्कुल देंगे, उसे स्वयं को दोहराने के लिए कहेंगे, उपचारात्मक शिक्षण देंगे। वैसे तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, हमें सटीक आंसर बताना है, तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, उपचारात्मक शिक्षण देंगे। ठीक है, उपचारात्मक, उपचार योग्य शिक्षण यानी सिखाना। ठीक है, तो डायरेक्ट हम सबसे पहले क्या करेंगे, उपचारात्मक शिक्षण देंगे, हमारा यहाँ पर सी राइट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, पहले तो उपचारात्मक शिक्षण देंगे, फिर बाद में सब काम करेंगे, ट्यूशन की उसे सलाह देंगे, एक्स्ट्रा क्लासें लगाएंगे, ठीक है, वो तो बाद में करेंगे। तो यहाँ पर सी राइट हो जाएगा दोस्तों। चलो अगला देखो, आपके सामने अगला क्वेश्चन है, आरटीई कानून कब कानून लगा, आरटीई कानून लगा होता है, किस पर लगा होता है ये पूछा है, निजी विद्यालयों पर, ठीक है, या चयनित सरकारी विद्यालयों पर, या सरकारी विद्यालयों पर, या निजी एवं राजकीय विद्यालयों पर। तो दोस्तों आरटीई कानून लगा होता है तो दोस्तों ये निजी एवं राजकीय विद्यालयों पर, ठीक है, राजकीय कह सकते हो, सरकारी आप कह सकते हो, तो निजी और सरकारी विद्यालयों पर दोस्तों आरटीई कानून जो है वो लगा होता है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलो इसी प्रकार से देखते हैं, एक बालक यदि खेल में अधिक ध्यान देता है, एक बालक यदि खेल में अधिक ध्यान देता है तो तो ऐसे में आप क्या करेंगे बताओ? उसकी पिटाई करेंगे जबरदस्त साले, क्योंकि क्यों खेल खेलता है बार बार, पढ़ाई तो करता नहीं है। उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे कि भाई आपका बच्चा बिल्कुल भी पढ़ता नहीं है, स्कूल में आकर खेलता है। उसे पढ़ाई के लिए समझाएंगे बेटा पढ़ ले, जिंदगी उज्जवल हो जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना, एक बालक यदि खेल में अधिक ध्यान देता है तो ऐसे में आप क्या करेंगे दोस्तों, उसकी पिटाई नहीं करनी है। अगर पिटाई कर दी तो दोस्तों नंबर कट जाएंगे, आप टीचर ही नहीं बन पाओगे, ध्यान रखना। उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे, शिकायत का काम भी नहीं करना मित्रों, उसे पढ़ने के लिए समझाएंगे। क्या करेंगे? उसे पढ़ने के लिए समझाएंगे कि बेटा पढ़ ले, एक दिन जॉब लागी, मौज के जीवन में, ठीक है, ध्यान रखना। बिल्कुल उसे पढ़ने के लिए क्या करेंगे, समझाएंगे, पढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। चलो आगे देखिएगा, एक क्वेश्चन पूछे हैं आपको, अगला देखेगा आगे क्या प्रश्न पूछे हैं। आगे प्रश्न पूछे हैं, आपका एक विद्यार्थी उत्तर पुस्तिकाओं में मूल्यांकन के लिए आप पर पक्षपात का आरोप लगाता है। बिल्कुल बिल्कुल, आपका एक विद्यार्थी, आप कौन हो? आप एक टीचर हो मित्रों, ध्यान रख लेना दोस्तों, आप टीचर हो, आप एक अध्यापक हो। तो आपका एक विद्यार्थी उत्तर पुस्तिकाओं में मूल्यांकन के लिए आप पर पक्षपात का आरोप लगाता है, आप इसे कैसे हल करेंगे? यानी दोस्तों आप एक टीचर हो और आपने जैसे मान लिया जाए आपका सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है, मैं तो यहाँ पर ज्योग्राफी का उदाहरण लेता हूँ, आप एक ज्योग्राफी के टीचर हो, ठीक है, और जैसे आपने चैप्टर को पढ़ाया और फिर आप लेते हैं टेस्ट, ठीक है, टेस्ट लेते हैं तो एक विद्यार्थी के बिल्कुल बिल्कुल भी कम नंबर आते हैं, तो वो पक्षपात का यानी आप पर जो है वो आरोप लगाता है कि भाई मेरे नंबर इतने कम कैसे आए, ठीक है, तो आक्षेप, आक्षेप लगाता है, तो आप उसे क्या करेंगे, तो उसे किस प्रकार सुलझाएंगे दोस्तों, ये पूछा है। उसके आक्षेप को अस्वीकार करेंगे, साले पढ़ता नहीं है, गलत नंबर लेकर आया, ऐसे क्या करता है, उसके आक्षेप को अस्वीकार करेंगे, ऐसा नहीं करना है मित्रों। दंडात्मक कार्य अपनाएंगे कि डंडा लेके आओ, एक पिटाई करते हैं, ऐसा काम नहीं करना है। उसकी वास्तविक स्थिति को दिखाने का प्रयास करेंगे, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है दोस्तों, वास्तविक स्थिति को, वास्तविक स्थिति को दिखाने का प्रयास हम करेंगे, क्योंकि क्या क्या लिखा है कॉपी में, क्या नहीं लिखा है, पूरी स्कूल में बच्चों को बताएंगे कि भाई देखो इसने ये लिखा है, यहाँ पर इसकी गलती थी, इस वजह से इसको कम नंबर मिले, ये तो ठीक है वैसे। और इसमें चौथा दे रखा है कि उसकी उत्तर पुस्तिका, हाँ ये ठीक है, उसकी उत्तर पुस्तिका तथा कुछ अन्य पुस्तिकाओं से उसे दिखाएंगे। यानी दोस्तों, यानी जिस विद्यार्थी के नंबर कम आए हैं और साथ ही उसके साथ पढ़ने वाले जिनके नंबर अच्छे आए हैं, तो उन सब की उत्तर पुस्तिकाओं को उसे बताएंगे कि तूने यहाँ गलती की है, ठीक है, मोहन सोहन ने यहाँ पर यह लिखा और तूने यह लिखा, गलत कर दिया तूने, इसीलिए नंबर तेरे कट गए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा दोस्तों, जिन्होंने इसका आंसर डी किया उनका राइट है, उसकी उत्तर पुस्तिका तथा अन्य पुस्तिकाओं को उसे दिखाएंगे दोस्तों। चलो नेक्स्ट, तभी तो विद्यार्थी जो है वो संतुष्ट होगा, बाकी कैसे संतुष्ट होगा। चलो, जब कुछ छात्र जानबूझकर शरारत कर करके कक्षा के अनुशासन को भंग करने का प्रयास कर रहे हैं तो आप एक शिक्षक के रूप में क्या भूमिका निभाएंगे? ठीक है, जब कुछ छात्र जानबूझकर शरारत करके कक्षा के अनुशासन को भंग करने का प्रयास कर रहे हैं तो आप एक शिक्षक के रूप में क्या भूमिका निभाएंगे? छात्र छात्रों को कक्षा से निकाल देंगे, साले बदमाशी करते हैं, ठीक है, जानबूझ जानबूझकर शोर करते हो, अनुशासन को भंग करते हो, निकल जाओ कक्षा से बाहर। ऐसा करने के नहीं, ऐसा नहीं कहना मित्रों। उन छात्रों को अन्य छात्रों से पृथक कर देंगे, जो शरारती छात्र हैं उनको जो पढ़ने वाले छात्र हैं उनसे अलग कर देंगे कि तू चलो जा, तू अलग हो जा। अपनी शक्तियों के प्रयोग से विद्यार्थियों को सुधारेंगे, अपनी शक्तियों के प्रयोग से विद्यार्थियों को सुधारेंगे, ये बात तो ठीक है। इसके बाद आगे पूछा है, उन्हें आत्म आत्मनिरीक्षण का अवसर देंगे, आत्मनिरीक्षण का क्या देंगे, अवसर देंगे और उनके व्यवहार व्यवहार में सुधार करेंगे। हाँ बिल्कुल दोस्तों, ये राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उन्हें आत्मनिरीक्षण का अवसर देंगे और उनके व्यवहार में क्या करेंगे, सुधार करेंगे दोस्तों, बिल्कुल प्रेम से, ठीक है। तो यहाँ पर डी राइट हो जाएगा दोस्तों, जिन्होंने इसका आंसर डी किया उनका बिल्कुल तीन नंबर पक्के हैं। चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षण का पहला चरण है, शिक्षण का पहला चरण, शिक्षण का मतलब क्या होता है? शिक्षण यानी पढ़ना, ठीक है, सिखाना एक तरीके से, शिक्षण यानी सिखाना। सीखता कौन है? क्या टीचर सीखता है? स्टूडेंट, स्टूडेंट सीखता है। कौन सिखाता है? टीचर सिखाता है। तो शिक्षण जो है स्टूडेंट और टीचर, टीचर और स्टूडेंट के बीच क्या है, अंत्यक्रिया है। तो शिक्षण का पहला चरण है पहले से योजना बनाना, पाठ्य सामग्री को सुसंगठित करना, विद्यार्थियों को बैकग्राउंड जानना, इनमें से कोई नहीं। तो अभी बिल्कुल मित्रों आपको पता चल गया होगा, शिक्षण का पहला चरण है दोस्तों विद्यार्थियों का क्या जानना, बैकग्राउंड को जानना कि आखिर किस प्रकार के छात्र हैं, कौन होशियार है, कौन किस लेवल पर है। सबसे पहले विद्यार्थियों का बैकग्राउंड जानना है, ठीक है। उसके बाद जो है पहले योजना बनाएंगे आप सभी, अलग अलग छाटेंगे कक्षा में से, ठीक है। तो पाठ्य सामग्री को सुसंगठित करना ये भी ठीक ही है, लेकिन सबसे पहले क्या करेंगे, विद्यार्थियों के बैकग्राउंड को जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सी राइट हो जाएगा दोस्तों, बैकग्राउंड को जानेंगे तभी तो आप उसी अनुसार जो है बच्चों को पढ़ाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सी राइट हो जाएगा, सी। आगे देखते हैं अगला, देखो अगला क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखो, आपकी राय में कुशल नागरिकता का क्या अर्थ है? कुशल नागरिकता अधिकारियों को प्राप्त करना, बुराइयों से लड़ना, अपने कर्तव्यों का पालन करना, सबके कल्याण हेतु चिंतन करना। तो वैसे तो ये डी भी सही है, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले सी जो है वो राइट हो जाएगा, अपने कर्तव्यों का पालन करना, ये प्रमुख कुशल नागरिकता है, इसका सी राइट हो जाएगा, ठीक है। वैसे डी भी राइट ही है। चलो आगे देखो, समाज में हो रहे नैतिक पतन को रोकने के लिए सर्वश्रेष्ठ विकल्प हैं। समाज में बहुत सारे नैतिक पतन हो रहे हैं तो उसको रोकने के लिए सर्वश्रेष्ठ विकल्प कौन सा है? शिक्षक द्वारा सदाचरण, कठोर दंड दिया जाए, नैतिक शिक्षा, इनमें से कोई नहीं। तो समाज में हो रहे नैतिक पतन को रोकने के लिए सर्वश्रेष्ठ विकल्प है दोस्तों शिक्षक द्वारा सदाचरण। सदाचरण जिसका आचरण आता अच्छा होता है, ठीक है, शिक्षक का आचरण अच्छा होना चाहिए दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, आप अपने विद्यार्थियों को सदैव परंपरागत विधि से पढ़ाते हैं। बिल्कुल परंपरागत जो पुराने समय से चली आ रही है, चूंकि इसमें आपको विशेष चिंतन की आवश्यकता नहीं रहती, इसमें इतना सोचने विचारने की आवश्यकता नहीं रहती, चिंतन की आवश्यकता नहीं रहती है। तो ये कथन क्या है? ये आंशिक नहीं है, प्राय नहीं, नहीं, हाँ बिल्कुल दोस्तों ये हाँ हो जाएगा, ठीक है। हाँ, आप अपने विद्यार्थियों को सदैव परंपरागत विधि से पढ़ाते हैं, चूंकि इसमें आपको विशेष चिंतन की आवश्यकता नहीं रहती। आपको पता होगा पहले कहाँ था वाइट ब्लैक बोर्ड, पहले डायरेक्ट ऐसे पढ़ाते थे, हाथ में किताब ले ली और डायरेक्ट कहते थे कि भाई सोलह महाजनपद, जैसे महाजनपद टॉपिक चल रहा है तो सबसे पहले जानेंगे महाजनपद कहते किसे हैं, फिर कितने महाजनपद हैं, उनकी राजधानियां कौन कौन सी, डायरेक्ट पढ़ेंगे। तो इसमें तो क्या चिंतन की आवश्यकता नहीं रहती, बच्चे सुना सुना करते हैं। इस कथन से क्या है, सहमत है दोस्तों, हाँ हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब दोस्तों इस तरीके से फटाफट हमने जो है 10 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे, बीएसटीसी में छपने वाले क्वेश्चन है, इनको अच्छे से याद करें। मैं वापस आपको कल दोपहर को 2 बजे मिलता हूं, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। और आप वीडियो को अच्छे से समझें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे साथ इसी तरीके से जुड़ते रहे। ओके, जय हिंद जय भारत।